ओम श्री गणेशाय नमः my dear friends. तो I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स। मैं <clears throat> यही सोचती हूँ कि आप हमेशा ठीक हों, ये वीडियो आपको अच्छे टाइम पे मिली हो और आप इस वीडियो का वेट कर रहे हो। सो फ्रेंड्स, आज हम आपके favourite topic current feelings of your partner पे बनाएंगे। करंट फीलिंग्स, उनकी इंटेंशंस, उनके एक्शंस और आपको क्या कहना चाहते हैं डिवाइन, ऐसी पूरी सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये एक जनरल रीडिंग होगी आपके साइन की, जो कि आप सन साइन, मून साइन या अपनी नाम राशि के अकॉर्डिंग भी देख सकते हैं, ठीक है। जिसको जिस हिसाब से समझ आती है, जिस हिसाब से मैच करती है, कोई अपने ऊपर फोर्स नहीं करना होता कि ये मुझसे क्यों नहीं मैच कर रही, मुझसे ये साइन मैच नहीं कर रहा, मुझसे वो। अगर आप अपनी कुंडली के हिसाब से देखना चाहते हैं तो वैसे, अगर इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से देखना चाहते हैं तो वैसे, जैसा आपको ठीक लगे, ठीक है। जितने भी लोगों ने फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे ज्वाइन किया है, I welcome you all. Please मेरे चैनल पे आए हैं, वीडियोस को देखें तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें my dear friends. आपकी लॉयल्टी मेरे लिए बहुत मैटर करती है। और एक बात मैं बोलना चाहती हूँ कि अभी नवरात्रे चल रहे हैं, नवरात्रा में आप खूब पूजा पाठ करें, माता रानी का आप पर आशीर्वाद बना रहे और आप सब बहुत अच्छे से अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, ठीक है। सो इसी अच्छे और पॉजिटिव नोट पर हम जल्दी से फ्रेंड्स इस रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। चलिए। सो my dear taurus, आइए देखते हैं कि आप जिस पर्सन से डील कर रहे हैं उनकी करंट फीलिंग्स, उनकी इंटेंशंस इस रिश्ते को लेकर और वो क्या एक्शन लेंगे, हम वो निकालेंगे। सो वृषभ राशि के पार्टनर क्या सोचते हैं, क्या चल रहा है उनके माइंड में, तो देखते हैं। The World, Five of Wands, the Moon, Six of Wands and Eight of Wands. वृषभ राशि, आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि आपके और उनके बीच में जो एक लड़ाई झगड़े का, एक मिसअंडरस्टैंडिंग का, एक पूरा सिचुएशन था वो ख़त्म हो गया। अभी ऐसा आगे चलकर नहीं होगा, ठीक है। अब उन्हें ये लगता है कि हालांकि उनके मन में अभी भी बहुत सारे डर हैं, चिंताएं हैं, स्ट्रेस हैं, लेकिन एक चीज़ जो बहुत क्लियर हो गई है वो ये है कि उन्हें ये लगता है कि अब अगर आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन स्टार्ट हुआ, किसी तरह आप दोनों ने फिर से बात करी या एक दूसरे को क्लैरिटी दी या एक दूसरे से फिर से गुफ्तगू की, तो ये पर्सन को इतना श्योर है और इतना क्लियर है ये चीज़ें कि वो ये सोचता है कि किसी भी तरह चीज़ें एक अच्छे लेवल पर जाएंगी आगे। ये अब इनका भ्रम है, ये अब इनकी फीलिंग्स हैं, ये तो अब आप ही जाने।
लेकिन इतना इन्हें ऐसा लगता है कि ये जो एक पूरा चक्र था, जो एक काल चक्र था, जिसमें कहीं ना कहीं इन्हें और आपको बहुत ज़्यादा दुख मिला है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस मिला है, बहुत ज़्यादा चिंताएं आई हैं, वहाँ पर कहीं ना कहीं अब एक अंत का समय आ गया है या अंत हो गया है। बट अब अगर ये फिर आगे बढ़ेंगे आपकी तरफ या आपसे बात करेंगे या किसी तरह मतलब एक पूरा सिचुएशन को अगर आगे बढ़कर, क्योंकि एट ऑफ वॉन्ड से मुझे ये दिख रहा है कम्युनिकेशन ज़रूर चाहते हैं ये। आप एक बार मौका दें इन्हें और ये आपसे बात करना चाहते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं इनके मन में, बहुत सारी क्लैरिफिकेशन, बहुत सारी क्लियरेंस, बहुत सारी चीज़ें दबा के बैठे हैं अपने अंदर ये। आप मौका तो दें इन्हें बात करने का। मैं नहीं कहती कि आप इन्हें इनके साथ क्या चाहते हैं, वो तो मुझे नहीं पता, हर एक Taurus अपने पार्टनर से अलग चीज़ें चाहता होगा, लेकिन ये इंसान बहुत ज़बरदस्त क्लैरिफिकेशन चाहता है। देखते हैं इनकी इंटेंशंस क्या हैं इस रिश्ते को लेके, क्या सोचते हैं इस रिश्ते के लिए वो। देखिए, इन्हें ऐसा लगता है कि इस रिश्ते में जितना इन्होंने दिया, जितना इन्होंने किया, जितना इस रिश्ते को सफल बनाने की कोशिश करी, इन्हें उतना ही अकेला कर दिया गया। इन्हें हराया गया अकेलेपन से। इन्हें सोचा आपने, इन्हें ऐसा लगता है, देखिए Taurus, मैं ये नहीं कह रही कि आपने इनके साथ ये किया है, सो प्लीज़ मेरे पे कोई इल्ज़ाम मत लगाना कि मैम आप तो ऐसे कह रहे हो और हमने तो ऐसा किया नहीं है, ठीक है। सो ज़बरदस्ती मुझ पर किसी तरह का कोई दोषारोपण नहीं होना चाहिए, मैं जो रीडिंग में आ रहा है वही बताऊंगी। इन्हें ऐसा लगता है कि आपने और इनके साथ किसी न किसी तरह का एक ऐसा माइंड गेम खेला है या मैनिपुलेशन खेला है या ऐसा दिमाग अपना इतना चलाया है इस रिश्ते में, दिल से ज़्यादा, दिल नहीं चलाया, दिमाग चलाया है, जिसकी वजह से ये बिल्कुल अकेले पड़ गए, जिसकी वजह से ये अपनी सिचुएशन में आज अकेले हर एक चीज़ हैंडल कर रहे हैं, हर एक चीज़ को इनको देखना पड़ता है। हो सकता है कई लोग मैरिड हों, उनके पास बच्चे भी हों, उन्हें बच्चे अकेले देखने पड़ते हैं, उनको पढ़ाना, उनको संभालना, उनको एक एक चीज़ करना। तो ये आपको ईगोइस्टिक समझते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत ही ईगोइस्टिक पर्सन हैं, मैनिपुलेटिव हैं, और आप अगर मतलब कहीं ना कहीं इन्हें इनकी जो आज हालत हुई है, ये जो अकेले ये फंसे हैं, हो सकता है फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी आई हों इनकी लाइफ में, उनका कारण ये आप ही को मानते हैं। अब ऐसा क्यों हुआ है, क्या हुआ है, मुझे नहीं पता, बट आपसे ये बहुत ज़बरदस्त लेवल पे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, बातचीत भी करना चाहते हैं, जो मुझे दिखा है ये है। आइए देखते हैं कि क्या आपके पार्टनर के एक्शंस होंगे।
सो एक्शंस देखते हैं, क्या ये अपनी तरफ से Taurus कोई एक्शन लेंगे, कुछ आपकी तरफ आगे बढ़ेंगे, कुछ आपको बोलने की कोशिश करेंगे या कुछ दिख रहा है इनकी तरफ से, देखते हैं। ठीक है। So page of wands, six of pentacles, seven of cups, the sun and nine of wands. देखिए, रीडिंग स्टार्ट हुई थी पेज ऑफ वॉन्ड्स से, जहाँ पे मुझे कहीं ना कहीं एक उम्मीद दिख रही थी कि ये आगे बढ़ेंगे और कोई एक्शन लेंगे। इनके मन में इतनी स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स हैं इस रिश्ते को लेकर, आज भी ये चाहते हैं कि इस रिश्ते में इक्वल गिव एंड टेक हो और कोई ना कोई रास्ता अभी भी बन जाए कि ये रिश्ता फिर से संभल जाए, लेकिन इन्होंने अपनी तरफ से कुछ नहीं करना। Taurus ये बहुत इस टाइम ऐसे सिचुएशन में है कि भले ही अंदर से इस रिश्ते को लेकर पॉजिटिव फील करते हों या इन्हें ऐसा लगता हो कि नहीं इन्होंने बहुत कुछ किया है या ये रिश्ता अभी भी किसी ना किसी कोई ना कोई ऐसा रास्ता निकाल के संभल सकता है, लेकिन ये अपनी तरफ से कोई एक्शन नहीं लेना चाहते। इन्हें ऐसा लगता है नहीं मुझे कोई एक्शन नहीं लेना, मैं चुपचाप गिव अप करके बैठूंगा या बैठूंगी और सामने वाले को अगर मेरी ज़रूरत होगी, मे बी, अब मैं ये नहीं कहना चाहती Taurus, हो सकता है कि इन्होंने पहले बहुत मेहनत की हो और अब ये थक गए हों। अब ये तो हर एक पर्सन की लाइफ में अलग होगा, तो मैं ये चीज़ नहीं कह सकती कि ये एप्लीकेबल हो गया सारे ही Taurus को, बट ये जो कार्ड्स में आया ये उन लोगों के आया है। सो गिव अप करके बैठे हैं रिलेशनशिप में, फ़िलहाल ये कोई एक्शन नहीं लेंगे, भले इनकी इंटेंशंस हों कि चीज़ों में आप आगे आकर ठीक करें, वो ये चाहते हैं। आइए देखते हैं डिवाइन गाइडेंस आपके लिए, आपको क्या करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में। सो Taurus के लिए क्या है डिवाइन गाइडेंस, Taurus राशि के लिए क्या है डिवाइन गाइडेंस, क्या करना चाहिए Taurus को। Taurus, embrace the change of place with caution. तो अगर आपकी किसी की भी ज़िंदगी में या किसी भी तरह का अगर आपकी लाइफ में बदलाव आ रहा है, उस चेंज को बहुत ध्यान से लीजिए और देखिए कहीं ये कोई आगे फर्दर पॉसिबिलिटी, ये जो मतलब पूरा चेंज है ना, ये बहुत डिफरेंट लेवल का है, इसको ध्यान से लीजिए। ओपन टू डिवाइन गाइडेंस का कार्ड है और आपसे ये कहा जा रहा है कि हर एक डिसीज़न, हर एक चीज़ अपनी लाइफ में सद्बुद्धि से लीजिए, पास्ट हिस्ट्री से लीजिए, सोचिए आप कहाँ गलत हैं, सामने वाले ने क्या गलतियाँ की हैं, पूरा बैलेंस करके देखिए। कुछ गलतियाँ तो ऐसी नहीं हैं जो आपको अब तक नहीं दिखी जो अब देखनी चाहिए, ठीक है। And next we have harness the power of Rudra mantra as a means to fulfil your desires. मैं जो भी ये समझ पाई हूँ ना Taurus, आपकी गाइडेंस में आपको भगवान से कनेक्ट होने के लिए कहा जा रहा है, वही आपको सही रास्ता दिखाएंगे। कोई आपको नहीं बता पाएगा कि आपको एग्जैक्टली क्या करना चाहिए। सो अगर अपनी लाइफ में आप कुछ भी चाहते हैं तो ऊपर वाले पर छोड़ दीजिए और उसके हिसाब से चलने की कोशिश करें, ठीक है। सो ये है फ्रेंड्स आपकी पार्टनर की करंट एनर्जीज़ की रीडिंग। I hope आपको इससे काफ़ी क्लैरिटी मिली हो। ऐसा है तो प्लीज़ मुझे बताना, चैनल को सब्सक्राइब करना, रीडिंग को ज़रूर लाइक करना अगर पसंद आई हो तो। मिलूंगी अगली रीडिंग में। So bye for now.